Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बीस हज़ार चार सौ इक्कीस हो गई। टोरंटो पुलिस किसी भी जुर्म की तफ्तीश के दौरान लोगों के साथ इम्तियाजी सुलूक रवा रखती है। इंसानी हुकूक कमीशन की नई रिपोर्ट में इंकशाफ। कनाडा की ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडस्ट्री ने हुकूमत से मदद का मुतालबा कर दिया। इमदाद फराहम न की गई तो बड़े पैमाने पर दिवालियापन का खदशा है। तिब्बी वजूहात की बिना पर मास्क न पहनने वालों को फ़िज़ाई सफ़र से पहले साबित करना होगा। ट्रांसपोर्ट कनाडा का कहना है कि कोरोना से बचाव के असूलों पर सख्ती से अमल किया जाएगा। लबनानी हुकूमत को बैरूत धमाके की पेशगी इत्तला होने का इंकशाफ। लबनानी हुकूमत के मुस्ताफ़ी होने के बाद भी अवाम का गुस्सा बरकरार। अमरीका की वस्त मगरबी रियासतें तूफ़ान की ज़द में आ गईं। निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद दो करोड़ पाँच लाख पचास हज़ार छः सौ पंद्रह तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें सात लाख छियालीस हज़ार छः सौ हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे तक जा पहुँची है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख बीस हज़ार चार सौ इक्कीस हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे तक जा पहुँची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद साठ हज़ार सात सौ अट्ठारह हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद पाँच हज़ार छः सौ सत्तानवे तक पहुंच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के मुतासरीन की मजमूई तादाद चालीस हज़ार एक सौ चौरानवे तक जा पहुंची है। गुज़िश्ता दो रोज़ के दौरान कोई हलाकत रिपोर्ट नहीं हुई है। सूबे में हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ छियासी है। अल्बर्टा में ग्यारह हज़ार सात सौ बहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि दो सौ सोलह अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में चार हज़ार एक सौ ग्यारह अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद एक सौ पचानवे है।
एक नई रिपोर्ट के मुताबिक टोरंटो में सियाह फाम अफराद पर ज़्यादा चार्ज लगाए जाते हैं, उनको ज़्यादा मारा पीटा जाता है और बाज़ औक़ात इससे उनकी मौत भी वाक़ हो जाती है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंसानी हुकूक कमीशन ने अपनी ताज़ा तरीन रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि टोरंटो पुलिस किसी भी जुर्म की तफ्तीश के दौरान लोगों के साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखती है। सियाह फाम अफराद पर ज़्यादा चार्ज लगाए जाते हैं, उनको ज़्यादा मारा पीटा जाता है और बाज़ औक़ात इससे उनकी मौत भी वाक़ हो जाती है। ये रिपोर्ट टोरंटो पुलिस सर्विस की जानिब से इंसानी हुकूक कमीशन से मौजूदा सूरत हाल पर एक सर्वे के मुतालबे के बाद सामने आई। ये नस्ली और इम्तियाजी सलूक के बारे में ओ एच आर सी की तहकीकात की दूसरी अबूरी रिपोर्ट है। इसमें 2013 से 2017 तक टोरंटो पुलिस सर्विस के आदाद शुमार का तजज़िया शामिल है। कमीशन ने न्यूज़ रिलीज में कहा कि नताइज इंतहाई परेशान कुन हैं और इसकी तस्दीक करते हैं कि सियाह फाम शहरी कानून नाफिज करने वाले मामलात का गैर मुतनासिब बोझ बर्दाश्त करते हैं। इस तहकीक में ये बात सामने आई है कि अगरचा सियाह फाम अफराद टोरंटो की आबादी का आठ अशारिया आठ फ़ीसद हिस्सा हैं, लेकिन इन पर आयद इल्ज़ाम लगभग बत्तीस फ़ीसद अफराद की नुमाइंदगी करते हैं। रिपोर्ट में बताया गया था कि खुसूसी तफ्तीशी यूनिट एस आई यू की तमाम तहकीकात में पच्चीस फ़ीसद सियाह फाम अफराद भी शामिल थे, जो मौत, संगीन चोट या जिनसी ज़्यादती के इल्ज़ामात की तहकीकात करती है। वो उनतालीस फ़ीसद ऐसे मामलात में भी मुलव्विस थे जिनमें ताकत का निचली सतह पर इस्तेमाल शामिल था, जो तफ्तीश के लिए एस आई यू की दहलीज पर पूरा नहीं उतरता है। O H R C, T P S, T P S B, city Toronto और हुकूमत ऑन्टारियो से मुतालबा किया है कि वो पुलिसिंग में निज़ामी और ब्लैक नस्ल परस्ती से निमटने के लिए फौरी तौर पर कार्रवाई करे और इसका एहतराम करे और टोरंटो में नस्ली नस्ल के लोगों की हिफाजत करें। कोरोना वायरस की वजह से शदीद मुतासर होने वाली कनाडा की ट्रैवलर एंड टूरिज़्म इंडस्ट्री ने हुकूमत से मदद का मुतालबा किया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कोरोना वायरस की वजह से शदीद मुतासर होने वाली कनाडा की ट्रैवल एंड टूरिज़्म इंडस्ट्री ने हुकूमत से मदद का मुतालबा किया है। ट्रैवल इंडस्ट्री एसोसिएशन कनाडा के सदर चार्लेट बेल ने कहा है कि जबकि दूसरे कारोबारों को आहिस्ता आहिस्ता दोबारा खोलने की इजाज़त दी गई है, लेकिन सयाहत के शोबे में सफरी पाबंदियों और सरहद बंद होने की वजह से सिलसिला जारी है। सयाहत की सनअत के नुमाइंदों के मुताबिक अगर वफाकी हुकूमत इस शोबे के लिए इमदाद फराहम करने में नाकाम रही तो बड़े पैमाने पर दिवालियेपन का खदशा है। House of Commons industry committee के मेंबरान पार्लियामेंट को मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक इस वबाई अमराज की वजह से सफ़र और मेहमान नवाजी के शोबे में तबाही फैल रही है। सनअत के सरकर्दा अफराद ने कहा है कि मौजूदा वफाकी प्रोग्राम या तो अपने मेंबरों की मदद नहीं करते हैं या कारोबार को तेज़ रखने के लिए काफ़ी नहीं है। होटल एसोसिएशन कनाडा ने मुतनब्बे किया है कि अगर वफाकी हुकूमत मज़ीद फौरी माली इमदाद का ऐलान नहीं करती है तो कनाडा में एक चौथाई से ज़्यादा होटल बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे।
ट्रांसपोर्ट कनाडा का कहना है कि अगर तिब्बी वजूहात की बिना पर मास्क नहीं पहन सकते तो जहाज़ में सवार होने के लिए ये साबित करना ज़रूरी होगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ट्रांसपोर्ट कनाडा का कहना है कि अगर आप तिब्बी वजूहात की बिना पर मास्क नहीं पहन सकते हैं तो इसे जहाज़ में सवार होने के लिए ये साबित करना ज़रूरी होगा। अप्रैल से कनाडा में हवाई सफ़र के लिए चेहरे और नाक को ढाकना ज़रूरी करार दिया गया है। ताहम जारी करदा वजारती ऑर्डर बहुत अहम है। वो मुसाफिर जो तिब्बी वजूहात के सबब मास्क नहीं पहन सकते, अब इन्हें एक सरकारी डॉक्टर का नोट पेश करना होगा, जिसमें यह कहा गया है कि इन्हें कवायद से इस्तिस्ना दिया गया है। बीस अप्रैल के बाद से हवाई जहाज़ के मुसाफिरों के लिए ये लाजमी है कि वो हवाई अड्डे की स्क्रीनिंग के दौरान मुंह और नाक को ढांपें। नौज़ाइदा बच्चों को मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है। कनाडा की दो सबसे बड़ी एयरलाइंस में से एक वेस्ट जेट ने Twitter पर एक बयान में कहा है कि इसके मुसाफिरों ने अब तक उसूलों की पासदारी का बेहतरीन काम किया है। कंपनी ने कहा, मुसाफिरों को ये जाहिर करने की ज़रूरत है कि वेस्ट जेट फ्लाइट में सवार होने से कबल इनका मुनासिब चेहरा ढांप लिया जाए और इन्हें आर्जी तौर पर मास्क हटाने के लिए कहा जाएगा, जबकि उनकी शनाख्त की तस्दीक की जाएगी।
कनाडा इमरजेंसी वेज सब्सिडी के पांचवें मरहले के लिए दरख्वास्तें सत्रह अगस्त को दी जा सकेंगी, जबकि पार्लियामेंट की मंजूरी के बाद सी ई डब्ल्यू एस का पहला मरहला होगा। हुकूमत की जानिब से कनाडा रेवेन्यू एजेंसी की वेबसाइट पर एक नया कैलकुलेटर भी जारी किया गया है, जहां दरख्वास्त देने वाले ये जान सकेंगे कि वो कितना वसूल करने के अहल हैं। आजिर जो वफाकी हुकूमत की इमदाद हासिल करना चाहते हैं, वो इस ऑनलाइन कैलकुलेटर के जरिए नए उसूल जान सकेंगे और ये भी जान सकेंगे कि वो कितनी रकम वसूल कर सकते हैं। वो कारोबार और तंजीमें जिन्हें पचास फीसद नुकसान का सामना करना पड़ा है, वफाकी हुकूमत की जानिब से पच्चीस फीसद इमदाद के अहल होंगे, जबकि पांचवें और छठे मरहले में ज़्यादा से ज़्यादा पिचासी फीसद तक इमदाद दी जा सकेगी।
लबनान के कौमी सलामती के इदारे ने सदर और वज़ीर आज़म को गुज़िश्ता माह ही बंदरगाह में मौजूद अमोनियम नाइट्रेट के ज़ख़ीरे में धमाके या दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने से मुताल्लिक आगाह कर दिया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। लबनान के कौमी सलामती के इदारे ने सदर और वज़ीर आज़म को गुज़िश्ता माह ही बंदरगाह में मौजूद अमोनियम नाइट्रेट के ज़ख़ीरे में धमाके या दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने से मुताल्लिक आगाह कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क के सिक्योरिटी माहिरीन ने सदर और वज़ीर आज़म को बंदरगाह के डिपो में अमोनियम नाइट्रेट के ज़ख़ीरे को कौमी सलामती के लिए ख़तरा और इसके गलत इस्तेमाल से मुताल्लिक ख़बरदार किया गया था। गुज़िश्ता माह इस दस्तावेज़ में सिक्योरिटी माहिरीन ने हुकूमत को ख़बरदार किया था कि बैरूत बंदरगाह में दो हज़ार सात सौ पचास अमोनियम नाइट्रेट के ज़ख़ीरे को शरपसंद चोरी करके मुल्क में दहशतगर्दी के वाक़यात में इस्तेमाल कर सकते हैं और ये भी मुमकिन है कि इस ज़ख़ीरे में धमाका हो जाए। ये रिपोर्ट बीस जुलाई को कौमी सलामती के जनरल डायरेक्टोरेट की जानिब से सदर मिशाल एवन को और वज़ीर आज़म हसन दाइब को भेजी गई थी। ये भी कहा जा रहा है कि ये रिपोर्ट जनवरी में शुरू की जाने वाली जुडिशल इन्वेस्टिगेशन के नताइज के खुलासे पर मुश्तमिल है, जिसमें यह नतीजा अखज़ किया गया है कि इन कीमियाई मादों को फौरी तौर पर महफूज रखने की ज़रूरत है। वाज़ेह रहे कि बीस जुलाई को अलर्ट के बावजूद लबनानी हुकूमत ने कोई इकदाम ना किए और चार अगस्त को अमोनियम नाइट्रेट के ज़ख़ीरे में खौफनाक धमाका हो गया, जिसके नतीजे में एक सौ पैंतीस अफराद हलाक, पाँच हज़ार से ज़ायद ज़ख्मी और सैकड़ों घर तबाह हो गए। लबनानी हुकूमत के मुस्ताफ़ी होने के बाद भी आवाम का गुस्सा बरकरार है। मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान तसादुम में कई अफराद ज़ख्मी हो गए। बैरूत में सैकड़ों नौजवानों ने पत्थर मार मार कर पुलिस अहलकारों को हटने पर मजबूर कर दिया। मुजाहिरीन ने सदर मिशेल आउन और पार्लियामेंट की सियासी जमातों के इस्तीफ़े का भी मुतालबा कर दिया है। अमरीका में सौ मील फ़ी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं और तूफ़ानी बारिशों ने कई इमारतों को नुकसान पहुंचाया। दरख्त उखड़ गए और बिजली के पोल गिर गए, जिसके बायस हज़ारों शहर बिजली से महरूम हो गए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। यूँ तो बारिशों से गर्मी का ज़ोर कम हो जाता है और मौसम बेहद खुशगवार हो जाता है, ताहम यही बारिशें अगर तूफ़ान की सूरत हाल इख्तियार कर जाएँ तो तबाही मचा देती हैं। अमरीका की वस्त मगरबी रियासतों Illinois, Nebraska, Iowa, Indiana, Wisconsin तूफ़ान की ज़द में आ गए, जिसके बायस निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 100 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं और तूफ़ानी बारिशों ने कई इमारतों को नुकसान पहुंचाया। दरख्त उखड़ गए और बिजली के पोल गिर गए, जिसके बायस हज़ारों शहर बिजली से महरूम हो गए। इसके अलावा बारिश के बाद सैलाब ने तबाही मचा दी और सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। मौसम की ख़राब सूरत हाल के बायस किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली, जबकि शहरियों को एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की ताकीद की जा रही है। न्यूजीलैंड में 102 दिन के बाद ऑकलैंड के एक ख़ानदान के चार अफराद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद दो करोड़ पाँच लाख पचास हज़ार छः सौ पंद्रह तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें सात लाख छियालीस हज़ार छः सौ हो गईं। न्यूजीलैंड में 102 दिन के बाद ऑकलैंड के एक खानदान के चार अफराद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। खबर एजेंसी के मुताबिक ऑकलैंड में तीन रोज़ के लिए लोगों के घरों से निकलने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई है। इसके अलावा न्यूजीलैंड भर में मौजूद तमाम नर्सिंग होम बंद कर दिए गए हैं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहाँ न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख सड़सठ हज़ार सात सौ इकसठ अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तिरपन लाख सात हज़ार हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस एक लाख तीन हज़ार दो सौ जिंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद इकतीस लाख बारह हज़ार चार सौ तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंचा हुआ है, जहां कोरोना से छियालीस हज़ार दो सौ सोलह हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद तेईस लाख तैंतीस हज़ार चौंतीस हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात पंद्रह हज़ार दो सौ साठ हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद नौ लाख दो हज़ार सात सौ एक हो चुकी है। साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात दस हज़ार सात सौ इक्यावन हो चुकी है, जहां इस वायरस के अब तक कुल केसेस पाँच लाख छियासठ हज़ार एक सौ नौ रिपोर्ट हुए हैं। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद अट्ठारह हज़ार नौ सौ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस तीन लाख तैंतीस हज़ार सात सौ हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात तीन हज़ार दो सौ पचास रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख इक्यानवे हज़ार पाँच सौ तक जा पहुँची है। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.